सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए कमाल के वीडियो में। तो आज मैं लेकर आ चुका हूँ supergirl का सीज़न वन का एपिसोड नंबर सेवन। तो चलिए चलते हैं सीधा कहानी की तरफ। तो एपिसोड की शुरुआत में हम लोग देखते हैं कि डीईओ के ऑफिस में कारा का एक टेस्ट हो रहा होता है, क्योंकि जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि कारा के हाथ से खून निकल रहा था, तो इसी वजह से कारा ये टेस्ट करवा रही होती है। अब जब कारा का टेस्ट हो जाता है तो इन लोगों के सामने आता है कि कारा की पावर चली गई है, क्योंकि ये जब रेड टॉर्नेडो से लड़ रही थी तो इसने अपनी पूरी एनर्जी बहुत बहुत ज़्यादा ही मात्रा में यूज़ कर ली थी। इस बात को सुनकर कारा बहुत ज़्यादा घबराने लगती है, क्योंकि इसे लग रहा था कि अब इसकी शक्तियाँ कभी भी वापस नहीं आएंगी। लेकिन तब एलेक्स इसे बोलती है कि तुम्हें अलोरा के एआई से इस बारे में बात करनी चाहिए। अब जब कारा अलोरा के एआई से बात करती है तो इसे पता चलता है कि ऐसा कभी कभार हो जाता है, लेकिन हर बार 48 घंटे के अंदर ही वो सारी पावर्स रिस्टोर हो जाती हैं। ये सुनकर कारा की जान में जान आती है। अब जब ये बाहर जाती है तो एलेक्स इससे बोलती है, अब मुझे डीईओ पर ज़रा भी भरोसा नहीं है, क्योंकि इतने टाइम से मैं यहाँ पर काम कर रही हूँ, पर आज तक इन्होंने मुझे ये नहीं बताया कि मेरे डैड भी यहीं पर काम करा करते थे। इस बात पर कारा भी एग्री करती है। अब जब कारा अपने ऑफिस पहुँचती है तो इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है, क्योंकि इसे पहली बार सर्दी जुकाम भी हो गया था। ये देखकर विन को तो भरोसा नहीं होता कि कारा की तबीयत ख़राब हो गई है, क्योंकि इसके हिसाब से कारा के पास अभी भी सुपर पावर होनी चाहिए थी। तब कारा इसे सब बताती है कि इतने में ही यहाँ पर कैट भी आ जाती है, जो कि जब कारा की हालत देखती है तो इसे ये ऑफिस से बाहर भेज देती है ताकि ये आराम कर सके। वहीं हम लोग हैंशो को जैन नाम के एक एलियन से बातें करते हुए देख पाते हैं, जहां पर जैन इसे बोल रहा होता है कि तुम मुझे यहाँ से फ्री कर दो, नहीं तो मैं सबको बता दूंगा कि तुम कौन हो और आखिरकार यहाँ क्या कर रहे हो। इतने में ही यहाँ एलेक्स आ जाती है, जो कि ये सब सुन लेती है, पर क्योंकि ये हैंशो से इस बारे में डायरेक्ट बात नहीं कर सकती थी, इसीलिए ये अभी कुछ नहीं बोलती। अब जब कारा यहाँ ऑफिस से निकलकर जेम्स के पास पहुँचती है तो जेम्स इसे बताता है कि जो बीमारी तुम्हें हुई है उसे सुपरमैन ने सोलर फ्लेयर का नाम दिया है। इस बात को सुनकर कारा काफ़ी ज़्यादा शॉक होती है और अब जेम्स इससे हंसी मजाक करने लगता है। फिर हम लोग देखते हैं कि तभी यहाँ पर एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आता है, जिस वजह से डीईओ के ऑफिस को भी काफ़ी नुकसान पहुँचता है और यहाँ पर जैन फ्री हो जाता है। वहीं क्योंकि कारा के पास इसकी सुपर पावर नहीं थी तो ये काफ़ी ज़्यादा घबराने लगती है और सोचने लगती है कि अब ये यहाँ पर लोगों की मदद कैसे करेगी, कि तभी आ रहे अर्थक्वेक की वजह से इसको भी चोट लगने वाली होती है, लेकिन जेम्स समय रहते इसे बचा लेता है। पर क्योंकि कारा गिर गई थी तो इसी वजह से इसका हाथ फ्रैक्चर हो जाता है। ये देख जेम्स अपनी शर्ट उतार कर इसके हाथ पर बांधता है और इसके साथ वापस ऑफिस की तरफ जाने लगता है, जहां रास्ते में ये लोग देखते हैं कि सभी बिल्डिंग की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। अब क्योंकि जैन फ्री हो गया था तो इसी वजह से हैंक और दो ऑफिसर वहां से उसको पकड़ने के लिए जाते हैं, जो कि अभी उसी जगह पर था जहाँ पे डीईओ का मेन बेस था। एलेक्स भी वहाँ जाने के लिए पूछती है, पर हैंक उसे ये कहकर मना कर देता है कि वहाँ बहुत ज़्यादा खतरा हो सकता है, तो इसी वजह से तुम्हें वहाँ पर नहीं जाना चाहिए। इस बात को सुनकर एलेक्स को ना चाहते हुए भी हैंशॉ की बात माननी पड़ती है। वहीं जब कारा और जेम्स अपने ऑफिस में पहुंचते हैं तो यहाँ पर कैट सभी लोगों से बोलती है कि तुम लोगों को अपने घर चले जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अभी कोई भी सेफ नहीं है। वहीं हम लोग देखते हैं कि मैक्सवेल इस सिचुएशन का पूरा फायदा उठाता है और वो वापस से supergirl को ट्रोल करना चालू कर देता है कि ऐसे मुसीबत के समय में वो किसी की मदद करने के लिए नहीं आ रही है। तो ये न्यूज़ जब जेम्स, कारा और विन तक पहुंचती है तो कारा तुरंत जेम्स के साथ मैक्सवेल के पास जाती है, जो कि लोगों की मदद करने में लगा हुआ था। फिर जब ये लोग मैक्सवेल से बातें करते हैं तो मैक्सवेल अपने आप ही बोलने लगता है कि इस टाइम पर supergirl तो किसी की मदद नहीं कर रही है, तो इसी वजह से शायद हमें ही सिटी के लोगों की मदद करनी होगी। ये सुनकर कारा इसे बोलने लगती है कि शायद उसको कोई प्रॉब्लम होगी जिस वजह से वो लोगों की मदद नहीं कर पा रही है, तो शायद हमें उसको ट्रोल नहीं करना चाहिए। जवाब में मैक्सवेल बोलता है कि उसे सोलर फ्लेयर हुआ है, जिस वजह से उसकी पावर कुछ टाइम के लिए चली गई है, और वैसे तो उसकी पावर 48 घंटे के लिए गई है, और अगर वो कंसंट्रेशन से अपनी पावर यूज़ करने की कोशिश करती है तो वो अपनी पावर यूज़ कर पाएगी। इस बात को सुनकर जेम्स काफ़ी ज़्यादा शॉक होता है और इससे पूछने लगता है कि तुम्हें ये सारी बातें कैसे पता है। तो इस पर मैक्सवेल इन्हें बताता है, शायद तुम नहीं जानते, पर मैंने सुपरमैन के ऊपर ही काफ़ी टाइम तक रिसर्च करी है और उसी का नतीजा है कि मुझे उसके बारे में उससे भी ज़्यादा चीज़ें पता है। वहीं हम लोग देखते हैं कि हैंचो के साथ वो दो लोग जो गए थे वो दोनों ही मारे जाते हैं। इस बात का हैंचो एलेक्स को बता देता है, पर अचानक से ही वो भी गायब हो जाता है, जिसे देखकर एलेक्स डिसाइड करती है कि अब वो अंदर जाएगी, भले ही उसे परमिशन हो या ना हो। अब इसके बाद ये अंदर जाती है और थोड़ी ही देर में हैंचो को ढूंढ लेती है, जो कि एक रूम के अंदर था, लेकिन एलेक्स के साथ जो आदमी गया हुआ था एलेक्स ने उसे बाहर ही छोड़ दिया था। अब अंदर जब हैंचो एलेक्स को अपने सामने देखता है तो ये एलेक्स के ऊपर गुस्सा होने लगता है और इसे बताता है कि तुमने यहाँ पर आकर बहुत बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि जैम जितना ज़्यादा लगता है वो उतना ज़्यादा कमज़ोर नहीं है, उसके पास साइकिक पावर है जिसकी वजह से वो किसी के ऊपर भी अपना कंट्रोल कर सकता है। अभी बाहर से एलेक्स को उसके उस साथी की आवाज़ आती है जिसको उसने बाहर छोड़ा था। वो एलेक्स को बाहर बुला रहा होता है, लेकिन हैंचो इसे जाने से मना कर रहा होता है कि हैंचो को पता था कि जैम ने उस आदमी के ऊपर भी अपना कंट्रोल कर लिया होगा, लेकिन एलेक्स इसकी बात सुनने के बिल्कुल भी मूड में नहीं लगती। दूसरी तरफ हम लोग देखते हैं कि कारा और जेम्स जब रास्ते से जा रहे होते हैं तभी रास्ते में इन्हें एक गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ दिखता है, जिसमें एक लड़की और उसके पिता थे, पर उसके पिता बेहोश हो गए थे और उनकी जान जाने ही वाली थी। तब वो लड़की रो रही होती है और इनसे मदद करने को बोलती है। अब उस लड़की की ऐसी हालत देखकर supergirl को काफ़ी ज़्यादा रोना आता है और वो अपनी पावर यूज़ करने का ट्राई करने लगती है, लेकिन उससे भी कोई फ़ायदा नहीं होता और उस लड़की के पिता इन तीनों के सामने ही अपना दम तोड़ देते हैं, जिस कारण से supergirl तो एकदम टूट जाती है। जेम्स इसे समझाने लगता है कि जो भी हो रहा है इसमें हमारी कोई भी गलती नहीं है और हम हर बार सबको नहीं बचा सकते, लेकिन हमें कोशिश करनी नहीं छोड़नी चाहिए। हम कोशिश करते रहेंगे कि हम हर उस आदमी की मदद कर सकें जिसको हमारी मदद की ज़रूरत है। इस बात को सुनकर कारा को थोड़ा अच्छा लगता है।
अब क्योंकि कारा जेम्स की बातों से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुई थी तो इसी वजह से ये अपनी supergirl की कॉस्ट्यूम पहनकर एक सुपरमार्केट में जाती है, जहाँ पर कुछ लोग चोरी करने की कोशिश कर रहे थे। वैसे तो कारा जानती थी कि अभी इसके पास कोई भी सुपर पावर नहीं है और अगर धोखे से वो लोग इसे गोली मार देते हैं तो ये यहीं पे मर जाएगी, लेकिन फिर भी ये किसी तरह उन लोगों को समझाने लगती है कि तुम्हें ऐसे काम नहीं करने चाहिए, ये सारे काम बहुत ज़्यादा ही बुरे होते हैं। ऐसे टाइम पर जब यहाँ पर डिजास्टर आया हुआ है तो तुम्हें तो लोगों की मदद करनी चाहिए। अब इस बात को सुनकर वो चोर भी काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होते हैं, वो आगे ऐसे काम ना करने की कसम खाते हैं। वहीं हम लोग कैट को देख पाते हैं जो कि विन की मदद से एक टेलीकास्ट करती हुई बोलती है कि भले ही अभी हमें supergirl नहीं दिख रही हो, इस डिजास्टर में हमारी मदद करने में असमर्थ हो, पर हमें उसके ही कदमों पर चलना चाहिए। जैसे वो लोगों की मदद करती है, हमें भी डिजास्टर के टाइम पे एक दूसरे की मदद करनी चाहिए कि हम अपनी सिटी को काफी अच्छा बना सकें और यहाँ पर क्राइम फ्री होकर एकदम सुकून से रह सकें। इस बात को सुनकर लोगों में काफी ज्यादा मोटिवेशन आता है। अब इसके थोड़ी देर बाद हम लोग देखते हैं कि जब कारा जेम्स से बातें कर रही होती है तो ये इसे thank you बोलती है, क्योंकि जेम्स ने इसे काफी ज्यादा मोटिवेट करा था और उसी की वजह से आज बिना पावर के भी चोरों को सबक सिखा पाई थी। जेम्स इसे कैजुअली हक करता है। इतने में ही यहाँ पर विन आ जाता है और जब वो देखता है कि जेम्स और कारा आपस में हक कर रहे हैं तो ये काफी ज्यादा गुस्से में आ जाता है। विन इन्हें बताता है कि मैंने एक रिसर्च करी है और जैसा कि डॉक्टर मैक्सवेल ने बताया था, तुम कंसंट्रेट करके अपनी पावर को यूज करने की कोशिश करो तो वो जरूर वापस आ जाएंगी। क्योंकि ये सारी बात विन ने कारा को बहुत ज्यादा गुस्से में बताई थी, तो इसी वजह से कारा इससे पूछने लगती है कि क्या हुआ है। इस पर विन इसे सब बताता है और बोलता है कि तुम्हें जेम्स से हक नहीं करना चाहिए क्योंकि उसकी पहले से ही एक गर्लफ्रेंड है। अब ये लोग बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी यहाँ पर वापस से एक अर्थक्वेक आता है, जिस वजह से ये पूरी बिल्डिंग हिलने लगती है। यहाँ की लिफ्ट में कोई खराबी आ जाती है, जिसे देखकर जेम्स तुरंत उधर की तरफ जाने लगता है। तब ये देखता है कि वहाँ पर काफी सारे लोग फंसे हुए हैं। अब जैसे ही जेम्स ये देखता है तो वो तुरंत उस लिफ्ट की रस्सी पर चढ़कर उन लोगों की मदद करने के लिए पहुंच जाता है और किसी तरह उन लोगों को बचा लेता है। वो भी वापस से ऊपर आने की कोशिश कर ही रहा था कि तभी यहाँ पर वापस से एक और अर्थक्वेक का झटका महसूस होता है और वो लिफ्ट नीचे गिरने लगती है। अब जैसे ही supergirl ये सब देखती है तो वो तुरंत कंसंट्रेट करके किसी ना किसी तरह अपनी पावर वापस यूज कर लेती है और वो तुरंत जेम्स को बचाकर सिटी में बाकी दूसरी जगह पर पहुंच जाती है जहां पर उसकी जरूरत थी। अब जब सब लोग देखते हैं कि supergirl आ गई है तो वो काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और supergirl भी खुशी खुशी हर उस मुसीबत को सही करने लगती है जो कि अभी शहर के ऊपर मंडरा रही थी। वहीं हम लोग देखते हैं कि हैंचो से एलेक्स लड़कर बाहर जाने लगती है। तब हैंचो इसे वापस से रोकने की कोशिश करता है, लेकिन एलेक्स नहीं रुकती और बोलती है कि मुझे तुम्हारे ऊपर रत्ती भर का भी भरोसा नहीं है, क्योंकि तुमने आज तक मुझे ये भी नहीं बताया था कि मेरे पिता इसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करा करते थे और साथ ही मुझे तो ये तक लगता है कि तुमने ही उन्हें उस प्लेनेट पर जान से मार दिया होगा ताकि तुम अपना दबदबा इस ऑर्गेनाइजेशन पर बना सको। तब हैंचो इसे कुछ समझाने की कोशिश करता है, लेकिन एलेक्स नहीं मानती और अब एलेक्स हैंचो को उसी रूम के अंदर लॉक कर कर बाहर चली जाती है, जहां पहुंचकर इसे समझ में आता है कि जिस आदमी के साथ ये आई हुई थी उसे सच में ही जैम ने अपने कंट्रोल में कर लिया है। अब इतने में ही इसके सामने जैम आ जाता है और इन दोनों में एक बहुत खतरनाक लड़ाई होने लगती है, पर क्योंकि एलेक्स भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड थी तो इसी वजह से पहले तो ये जैम के ऊपर भारी पड़ने लगती है, लेकिन क्योंकि जेम भी एक एलियन था और इसके पास साइकिक पावर भी थी तो ये भी एलेक्स को मारने लगता है। और आखिरकार एक ऐसा टाइम आता है जहाँ पर जेम एलेक्स को जान से ही मारने वाला होता है। लेकिन इतने में ही यहाँ पर हैंशो पहुंच जाता है, जो कि तुरंत ही जेम को मारकर एलेक्स से बोलता है कि देखा, मैंने तुम्हें बताया था ना कि मैं बुरा आदमी नहीं हूँ। अब डीईओ में सब सही करने के बाद एलेक्स और हैंशो आपस में बातें करने लगते हैं। अब हैंशो एलेक्स को बताता है कि दरअसल पाँच साल पहले जो मिशन हुआ था उसमें लोगों को उस प्लेनेट में एलियन ढूंढने के लिए नहीं भेजा गया था, बल्कि उन लोगों को मारने के लिए भेजा गया था। पर क्योंकि तुम्हारे पिता डेनवर को इस बारे में नहीं पता था तो इसी वजह से वहाँ पर जाकर उन लोगों ने एलियंस को मारने से मना कर दिया। पर क्योंकि जो असली हैंशो था वो चाहता था कि सभी एलियंस को मारा जाए, तो इसी वजह से उसने तुम्हारे पिता को काफ़ी ज़्यादा बुरा भला बोला और उनकी एक भी नहीं सुनी। और उसके कुछ समय बाद उनके हाथ एक एलियन लगा जो कि अपना रूप बदल सकता था, पर क्योंकि तुम्हारे डैड जानते थे कि ये सारी चीज़ें गलत हैं, इसी वजह से उन्होंने उस एलियन को बचाने के लिए हैंशो से पंगा ले लिया, जिस कारण से उनकी मौत हो गई। तब एलेक्स पूछती है कि क्या जिस एलियन की जान मेरे पिता ने बचाई थी वो तुम हो? इस पर हैंशो बोलता है कि हाँ, वो एलियन मैं ही हूँ, पर मैं यहाँ इसलिए नहीं आया क्योंकि मैं अपनी जान बचाना चाहता था, बल्कि मैं यहाँ पर इसलिए आया क्योंकि डॉक्टर डैनवर ने मरने से पहले मुझसे एक वादा लिया था कि मैं उनके मरने के बाद उनकी दोनों बेटियों का ख्याल रखूँगा, और इसी वजह से मैंने तुम्हें यहाँ पर ज्वाइन करवाया ताकि मैं तुम्हारे ऊपर हमेशा नज़र रख सकूँ। अब एलेक्स इससे पूछती है कि अगर तुम हैंशो नहीं हो तो तुम कौन हो? अब इस पर हैंशो अपने असली रूप में आता है और बोलता है कि मेरा नाम जॉन जोना है। इस सबको देखकर एलेक्स काफ़ी ज़्यादा शॉक होती है। अब रात में हम लोग देख पाते हैं कि रात में supergirl जब हवा में उड़ रही होती है कि तभी इसके ऊपर कुछ लोग हमला करते हैं, इस वजह से supergirl नीचे गिर जाती है। अब जब ये ऊपर उठ के देखती है तो यहाँ पर आंटी एस्ट्रा आकर इससे पकड़ लेती हैं और इससे पूछती हैं कि तुम्हें क्या लगा था कि सब कुछ खत्म हो गया। और इसी के साथ ही एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। अब अगर आपको इसके आगे के एपिसोड देखने हैं तो कमेंट में नेक्स्ट जरूर टाइप कर दीजिएगा, ताकि मैं जान सकूं कि कितने लोग हैं जो इसके आगे के एपिसोडों को देखना चाहते हैं। उम्मीद है कि एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करना और वीडियो को भी लाइक करना। मैं ऐसी ही और मज़ेदार एक्सप्लेनेशन वीडियोज़ लाता रहूँगा। तब तक के लिए टाटा और गुड बाय।